जोशीमठ पर मंडरा रहे संकट पर केंद्र सरकार एक्शन में है। प्रधानमंत्री मोदी खुद मुख्यमंत्री धामी से हर हालात का अपडेट ले रहे हैं। जोशीमठ पर मंडरा रहे संकट को लेकर कल पीएमओ ने एक हाईलेवल मीटिंग की। बड़ी खबर यह है कि आज केंद्र की टीम संकट का सर्वे करने के लिए जोशीमठ पहुंच रही है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय की ये टीम जोशीमठ में लैंडस्लाइड और जमीन धंसने की वजह का पता लगाएगी और तीन दिन के अंदर राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन को अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। इस बीच राज्य सरकार की एक्सपर्ट की सर्वे रिपोर्ट भी आ गई है। अधिकारियों का कहना है कि जोशीमठ में कुल साढ़े चार हजार इमारतें हैं, इनमें से 603 घरों में तेज दरारें आ गई हैं। इस वजह से 40 प्रतिशत आबादी के जीवन पर संकट आ गया है। जिला प्रशासन ने घर पर लाल निशान लगाना शुरू कर दिया है। गांव के ज्यादातर लोग अपने अपने घरों को छोड़कर जा रहे
ये सभी मछली किसानों को बेबी फिश सप्लाई करके महीने का दो लाख कमा रहे हैं। आपको भी करना है ये बिजनेस, तो ffreedom app को अभी डाउनलोड करें।
हैं। राज्य सरकार ने हर हालात से निपटने के लिए जोशीमठ में एनडीआरएफ की एक टीम और एसडीआरएफ की चार टीम तैनात कर दी है। ये कुछ तस्वीरें आप देख रहे हैं जिन घरों पर रेड मार्किंग की गई है। इसका अर्थ ये है कि ये घर अब रहने लायक नहीं है, फौरन इन घरों को खाली कर देना है और लोग अपना सामान लेकर अब घरों को छोड़ रहे हैं। डेंजर जोन में मौजूद मकानों की पहचान कर ली गई है, क्योंकि जोशीमठ में हर गुजरते दिन के साथ दरारें बढ़ रही हैं और खतरा और बड़ा हो रहा है। प्रशासन ने डेंजर जोन के घरों पर लाल निशान लगाने शुरू कर दिए हैं। लोग घर छोड़कर सुरक्षित जगहों पर शिफ्ट भी हो रहे हैं। मुश्किल बहुत बड़ी है। जोशीमठ के लिए ये एक इम्तिहान की घड़ी है। देखिए ग्राउंड जीरो से IndiaTV संवाददाता पवन नारा की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
छह फुट का मतलब कि छह इंच का हो। जोशीमठ में आज जल शक्ति मंत्रालय की टीम पहुंचने वाली है, लेकिन उससे पहले उत्तराखंड सरकार के डिजास्टर डिपार्टमेंट की रिपोर्ट पर एक्शन शुरू हो गया है। फिलहाल उन मकानों को चिन्हित किया जा रहा है जो ऐसी स्थिति में है जो सुरक्षित नहीं कहा जा सकता, और उन्हें गिराकर मलबा हटाने की जो बात थी वो आइडेंटिफिकेशन प्रोसेस शुरू हो गया है। अब इस मकान पर लाल निशान लगा दिया गया है। इस तरह से हर बिल्डिंग पर लाल निशान लगाया गया है क्रॉस, जिसका सीधा सा मतलब है कि वो मकान जनता को खाली करने होंगे, सुरक्षित स्थान पर जाना होगा और धीरे-धीरे करके इन सभी मकानों को तोड़ा जाएगा, क्योंकि ऐसी स्थिति में नहीं है जिसमें इनमें रहा जा सके। अब जब प्रशासन की तरफ से लाल निशान दिखा दिया गया है तो अब यहां से लोग अपना सामान खाली करने लगे हैं। फिलहाल यहां सामान पैक किया जा रहा है, सामान निकाला जा रहा है और लोग अपने सुरक्षित ठिकाने ढूंढ रहे हैं। अगर आप देखेंगे तो फैन है, टीवी के बॉक्स हैं, कपड़े हैं और यहां बाकी सारा सामान समेटा जा रहा है। सर, ये आपका ही घर है? अच्छा, आंटी की मदद करने आए हैं आप? तो ये सामान कहाँ लेकर जा रहे हैं?
सर ये कुछ तो ये देहरादून जाएगा, यहाँ से देहरादून शिफ्ट करा रहे हैं।
हम्म हम्म अच्छा, शिफ्ट करा रहे हैं। तो इनको देहरादून में निवास स्थान है तो वहां शिफ्ट करा रहे हैं।
नहीं नहीं ऊपर सुनील में, ऊपर सुनील वार्ड में, सुनील वार्ड में।
अम्मा कहाँ लेकर जा रहे हैं? सुनील गांव में आप?
हाँ।
अच्छा, तो फिर अब तय क्या हुआ है, किराए पे लिया है या दोस्त से मदद मांगी है?
नहीं नहीं हम नहीं है वो तो हमारा अपना भी है वहाँ पे चार कमरों का, तो वहीं पे शिफ्ट करें फिलहाल।
हम्म हम्म अच्छा, और बाकी परिवार वाले कहाँ हैं?
परिवार वाले तो अभी बेटा है मेरा यहाँ भी, वो मीटिंग है डिजास्टर वालों की, तो वहाँ गया है, बाकी देहरादून में है अभी।
हम्म सब देहरादून है। तो परिवार खौफ में है, उन्होंने अपने घर वालों को देहरादून शिफ्ट कर दिया है, वो आगे जा रहे हैं।
हाँ तो क्या।
सामान यहाँ शिफ्ट करने की जिम्मेदारी माताजी पर है। इकलौता घर ये नहीं है, ऊपर भी बहुत सारे घर थे जिनको मुख्यमंत्री जब आए तो दिखाया गया था। और अब ये देखिए कि ये डिफरेंस कितना बढ़ गया है। ये दीवार जब मुख्यमंत्री आए थे तो दरार थी, लेकिन यहां टिकी हुई थी। अब ये दीवार यहां से नीचे जा चुकी है, तो ये घर कभी भी गिर सकता है। पहले ये टाइल हटी हुई दिखाई दे रही थी, अब अगर इस टाइल के नीचे आप देखेंगे तो यहां पूरी दीवार हट गई है और ये छत आगे की तरफ जा रही है। इस मकान को भी देखने में भले ही ये सुरक्षित लग रहा हो, इसमें कोई दरार नहीं है, लेकिन इस मकान पे भी लाल निशान लगा दिया गया है क्योंकि यहां से जमीन खिसक रही है। जब ये जमीन यहां से खिसक रही है और इस मकान को तोड़ा जाएगा तो खतरा इस मकान पर भी है। एकदम नया मकान है, पेंट हुआ था, इस पर भी लाल निशान लगा दिया गया है। ऊपर देखेंगे उस मकान पर भी लाल निशान लगा दिया गया है। ये खतरे के निशान वाले वो मकान हैं जिन्हें तोड़ा जाना है। इस मकान में दरार है, इसमें दरार नहीं है, बावजूद इसके लगा दिया गया है। और यहां ये सबसे बड़ा उदाहरण है कि कितना भूस्खलन हो रहा है। अगर आपको याद हो तो तीन चार दिन पहले हमने आपको यहां बैठ के दिखाया था कि एक उंगली का फर्क था, अब यहां दो उंगली का फर्क है, यानी ये धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। और ये लाल निशान लोगों के भविष्य पर भी हैं, ये लाल निशान लोगों की आकांक्षाओं पर भी हैं, ये लाल निशान लोगों की उम्मीदों पर भी हैं। और ये लो, लोग कहां जाएंगे इस बात का लोगों को कोई पता नहीं है। कोई अपने रिश्तेदारों के यहां जा रहा है, कुछ संभ्रांत परिवार ऐसे हैं जिनका दूसरा मकान है, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जो किराए के मकान पर जा रहे हैं। लेकिन अभी ये तय कर पाना भी सुनिश्चित, ये सुनिश्चित कर पाना भी उनके लिए मुनासिब नहीं है कि कौन सा घर सुरक्षित है और कौन सा नहीं।
कल पीएमओ में जोशीमठ को लेकर हाई लेवल मीटिंग हुई। इसकी अध्यक्षता पीएम मोदी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी पीके मिश्रा ने की। मीटिंग में एक्सपर्ट ने जोशीमठ में बड़े रिस्क की आशंका जाहिर की है। इसके साथ ही इस बात पर जोर दिया गया है कि जल्द से जल्द लोगों को डेंजर जोन से दूसरी जगह शिफ्ट किया जाए। एक्सपर्ट जल्द से जल्द लैंडस्लाइड की वजह का पता लगाएं और लैंडस्लाइड रोकने के लिए समाधान ढूंढा जाए। पीएमओ की मीटिंग में जोशीमठ के लिए कई एक्शन प्लान पर चर्चा हुई। जोशीमठ के लोगों को राहत पहुंचाने के लिए सेंट्रल एजेंसी और एक्सपर्ट की team short term, medium term और लॉन्ग टर्म प्लान तैयार करेगी। जोशीमठ में जैसे जैसे दरारें बढ़ रही हैं, लोगों की उम्मीदें कैसे टूट रही हैं, देखिए पवन नारा की एक और रिपोर्ट।
ये सीढ़ियां वो हैं जहां से परसों जब दौरा करने पुष्कर सिंह धामी आए तो यहीं से गुजरे थे और ये सीढ़ियां सुरक्षित मानी गई थी और वो यहां से गुजरे थे। लेकिन आप देखिए कि ये सीढ़ी बिल्कुल दो हिस्से में टूट गई है। ना सिर्फ टूट गई है बल्कि दरार इतनी गहरी है कि ये पूरा एक फीट हिस्सा अलग दिखाई दे रहा है और नीचे इसमें खौफ है। पीछे यहां लोग सामान निकालना शुरू कर चुके हैं। इस तरीके से इन खतरनाक इलाकों से गुजरते हुए अपने सामान को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और अब यहां विध्वंस का दौर चलेगा, क्योंकि जो मकान क्षतिग्रस्त हैं उन सब मकानों को यहां तो, तोड़ा जाएगा और अब सरकार की तरफ से आदेश हो चुके हैं। मेरे कैमरामैन अगर इधर आएंगे तो यहां से आपको एक टॉप एंगल व्यू दिखा देते हैं किस तरीके से यहां अब वो विध्वंस की कार्रवाई शुरू होगी। मेरे सामने ये माउंट व्यू होटल है, ये वो है जो अपनी नींव से हिल गया है। दूसरा मलारी होटल है। अब ये दोनों होटल असुरक्षित घोषित किए जा चुके हैं, खाली कर दिया गया है इनको और अब प्रशासन इन होटलों को तोड़ने के आदेश दे चुका है। यानी अब यहां पर विध्वंस का दौर चलेगा, जो असुरक्षित इमारतें हैं उन्हें तोड़ा जाएगा। वहां अगर आप देखेंगे तो लोग अपना सामान सड़क पर रखे हुए हैं, शिफ्ट कर रहे हैं। ये अलमारी एक जा रही है, ये वाला मकान अम्मा ने भी अपने सामान को शिफ्ट कर लिया है, शिफ्ट करने के लिए पैक कर लिया है, अब वो भी नीचे उतर रहा है। यानी अब दुख, दर्द, विनाश इस जोशीमठ शहर की कहानी है और हर कोई यहां से आ रहा है। ये पुश्ता भी देख लीजिए, परसों से आज में हल्की दरार थी और अब वहां एक फीट की दरार हो गई है और ये पुश्ता भी नीचे खिसक रहा है। तो सोचिए जिस गति से ये सब नीचे खिसक रहा है, ये हफ्ते भर की बात है कि आपको ये सब इमारतें भर भरा कर गिरती नजर आएंगी।
लोगों को उम्मीद है कि शायद इस एक हफ्ते में कोई चमत्कार हो जाए और वो पानी का झरना जो नीचे चल रहा है वो थम जाए तो इस भूस्खलन पर रोक लगे। लेकिन ये सिर्फ कामना भर है, यहां के लोगों ने स्वीकार कर लिया है कि जोशीमठ नीचे दरक रहा है, अब इसे कोई नहीं बचा सकता।
इस बीच जोशीमठ गई राज्य सरकार और एक्सपर्ट टीम की पहली रिपोर्ट सामने आ गई है। रिपोर्ट को केंद्र और राज्य सरकार को भेज दिया गया है और रिपोर्ट में यह बताया गया है कि जोशीमठ के नौ वार्ड में खतरा सबसे ज्यादा है, यानी कि 603 मकानों में जिनमें दरारें आ चुकी हैं। नगरपालिका के मुताबिक इलाके में साढ़े चार हजार घर हैं, जिनमें से 40 प्रतिशत घरों पर इस वक्त भूधसाव का खतरा मंडरा रहा है, यानी कि सीधा सीधा 2000 मकान इसकी चपेट में हैं और इसकी वजह से 2 से तीन हजार परिवार प्रभावित होने की पूरी आशंका है। जोशीमठ के वजूद पर बड़ा खतरा मंडरा रहा है। अगर जल्द से जल्द कुछ नहीं किया गया तो जोशीमठ का नाम और निशान मिट सकता है। ऐसे में सर्वे टीम ने जमीन धंसने और दीवार फटने की वजहों का पता लगाना शुरू किया है। एक्सपर्ट टीम की शुरुआती रिपोर्ट में क्या बताया गया है वो आपको बताते हैं। पानी लगातार जोशीमठ के नीचे बह रहा है, जिससे जमीन आने वाले दिनों में और बैठेगी, ये पूरी संभावना है। जोशीमठ के नीचे पानी का बहाव पहले जितना था वो धीरे धीरे बढ़ रहा है, यानी कि पानी अब एक फ्लो में आ रहा है। यहां हर मिनट साढ़े चार सौ से पांच सौ लीटर पानी बाहर निकल रहा है। अभी तक पानी के स्रोत के बारे में कोई पुख्ता जानकारी नहीं मिल पाई है। तो जमीन के नीचे लगातार पानी बह रहा है और इसका बहाव लगातार तेज होता जा रहा है और जैसे जैसे ये बहाव तेज होगा वैसे वैसे जमीन और धंसने लगेगी। जोशीमठ का नामो निशान पूरी तरीके से मिट सकता है। पवन जोशीमठ के लोगों को सुन रहे हैं, उनका दुख दर्द बांट रहे हैं और ग्राउंड जीरो से लगातार इसकी कवरेज पूरे देश दुनिया तक पहुंचा रहे हैं। देखिए उनकी एक और रिपोर्ट।
झुके हुए होटल की वजह से भी बहुत से मकानों पर मुश्किल आ गई है। कई मकान ऐसे हैं जो नीचे जिनमें दरार नहीं है, लेकिन अपने आप में ये होटल टाइम बॉम्ब की तरह है जो लगातार पीछे ढल रहा है। अगर आप देखेंगे नीचे से तो एक, दो, तीन, चार, पांच मंजिल का ये होटल है और इसके पीछे जो भी आप मकान देख रहे हैं ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, लगभग 25-30 मकान हैं नीचे उस सड़क तक इस होटल की जद में है। अब होटल लगातार नीचे खिसक रहा है तो प्रशासन की कोशिश जो तोड़ने का आदेश दिया गया वो इसलिए दिया गया ताकि इसको सुरक्षित तरीके से तोड़ा जा सके, ताकि नीचे की बिल्डिंग पर कोई असर ना हो। लेकिन अभी तक वो तोड़ने की कार्रवाई शुरू हो उससे पहले ये तेज गति से जा रहा है। अगर आप नीचे देखेंगे तो ये सारे घर छत पे वो बेड रखे हुए हैं, इन सब घरों ने अपना सामान खाली करना शुरू कर दिया है, क्योंकि ये सब घर इस पुश्ते की बदौलत हैं और ये पुश्ता शायद इस बिल्डिंग को नहीं रोक पाएगा। वहां लोगों ने अपना घर सामान समेटना शुरू कर दिया है। इनमें से कोई आपका घर भी है भाई साहब?
और देखो
अम्मा, आपका घर कौन सा है इनमें से?
बुला रहे
तो भाई साहब हैं, उनका घर है। भाई साहब, ये कौन से वाला घर है आपका?
मेरा भी वो है, पीला वाला मेरा है सर, वो हाँ जी सर।
ये पीले वाला घर।
और ये भाई का है।
तो क्या आपने भी सामान खाली किया है?
हाँ सर, ये
आपका कौन सा है सर?
ये यही वाला, ये गुलाबी यहाँ पे।
ये गुलाबी रंग। तो ये सामान खाली कर दिया आपने?
ये तो सबसे पहले यही खाली हुए हैं।
हम्म
सबसे फर्स्ट हमको डीएम साहब ने खाली कराया।
पूरा ये जो हुआ है पहले इन्हीं को, इन्हीं घरों को खाली करेगा, क्योंकि ये पूरा सेंसिटिव में आ गया था।
हम्म
जब पहले मतलब शुरुआत जोशीमठ आपदा की
उधर को देख के बोलो।
हम्म अच्छा,
पहले यहीं से हुई है।
ये सभी मछली किसानों को बेबी फिश सप्लाई करके महीने का दो लाख कमा रहे हैं। आपको भी करना है ये बिजनेस, तो ffreedom app को अभी डाउनलोड करें।
अगर ये होटल अब आपके हिसाब से तोड़ा जाना चाहिए, इसके गिरने का इंतजार करना चाहिए, तोड़ना चाहिए इसको?
नहीं, तोड़ा जाना चाहिए। एक्चुअल में जो जिसको बर्बादी होनी थी वो तो हो चुकी है, पर इस इसके अलावा अगर जो
हम्म
अरे वो बाद मंत्री होना तो एक बार कुछ पता नहीं क्या क्या
और जब टूटेगा, इतना बड़ा मंजिल अब टूटेंगे तो उस पर क्या होगा, मतलब उसका असर कितना पड़ेगा।
हम्म
हम लोग तो प्रभावित हो चुके, हम, हम रहने लायक तो नहीं है, पर जो इधर उधर पूरी धरती पे जब इसका लोड पड़ेगा तो अन्य जगह भी इसका असर देखने को आपको मिलेगा।
हम्म तो कह रहे हैं कि पांच मंजिला होटल जब नीचे जमीन पर गिरेगा, धसेगा, तो नीचे तक असर होगा, इसीलिए प्रशासन को इसे जल्दी से जल्दी तोड़ना चाहिए। लेकिन फिलहाल प्रशासन की प्राथमिकता घरों को खाली कराने और लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने की है। लेकिन यहां से आपको स्केल दिख जाएगा, यहां से लेके नीचे तक ये सारे घर जो हैं इस होटल बिल्डिंग के जद में हैं। जमीन नीचे तक खिसक रही है और ये दरार यहां से आगे बढ़ती हुई नीचे मारवाड़ी गांव से लेके नीचे गंगा नदी या माफ, माफ कीजिए अलकनंदा नदी के तलहटी तक ये दरार जाती है, यानी खतरा बहुत बड़ा है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।